तो जैहिन वेटा सभी बच्चों को जैहिन आज की वेटा आज की वेटा आपके सामने एक न्यूस है आज की न्यूस क्या है वेटा SSC CHSL की वेकेंसी वेटा आउट हो चुकी है क्या वेटा SSC CHSL की वेकेंसी वेटा आउट हो चुकी है कुल कितनी वेकेंसी है सर तो वेटा 45 आपके सामने आ चुकी हैं कितनी बिटा 4500 वेकेंसी आ चुकी है साथ ही याद रखेंगे 6 दिसमबर से 6 दिसमबर से फॉर्म फिल होने शुरू हो गए बिटा जल्दी से अपने फॉर्म फिल करवा लीजिए फिल्म करवा लीजिए बिटा और लास्ट के लिए मत छोड़ना ब जनरल OBC EWS क्या रहेगा बिटा 100 पेस की फीस रहेगी बाकी सभी के लिए लगबग निल है बात करते हैं एक्जाम के पैटन पर बात करते हैं एक्जाम के पैटन पर तो यहां ध्यान से देखेंगे SSC CHSL 2022 की जो वेकेंसी है उनके लिए बिटा आयू सीमा कितनी है 18-27 वर्स बिटा आयू सीमा है आयू सीमा बिटा 18-27 वर्स साथ ही याद रखेंगे उमीदवार का जन्म 2-1 यानि 2 जनवरी 1995 से लेकर 1 जनवरी 2004 तक यानि इन दो डेट के मद्द होना आवशक है इन दो डेट के मद्द होना आवशक है साथ ही जो एबलिगांट है यानि जो उमीदवार है वो वेटा 12 पास होना चाहिए किसी भी रिकॉगनाईज किसी भी रिकॉगनाईज बोर्ड से पास होना चाहिए 12 उसकी क्लियर है इतनी बात आगे बढ़ेंगे देखते हैं आगे बढ़ते हैं एक्जाम को बिलकुल SSC CGL की फॉर्म का बनाया गया है अगर हम बात करें तो बिटा computer based examination आपका होगा tier 2 भी बिटा अपका computer based examination होगा tier 3 आपका skill test और typing test होगा clear है बिटा तीन तीरों में ये एक्जाम होगे number 1 computer based examination test number 2 computer based examination test and then last में बिटा तीर 3 होगा आपका typing test और skill test clear है बिटा अगर हम बात कर लें subjects और उनसे जुड़े marks थी तो याद रखें यहां पर आपके 4 subject है सामाने बुद्धी, सामाने जागरुकता, गड़ित और अंग्रेजी भाषा बिटा अगर हम बात करें तो सामाने बुद्धी के 25 question, GS के 25 question, Maths के 25 question और अंग्रेजी भाषा के 25 question कुल मिलाकर हो जाते हैं बिटा 100 question और साथ ही बिटा अंक कितने total 200, यानि हर question बिटा दो marks का है, हर question बिटा दो marks carry की हुए है और साथ ही बिटा प्रते गलत उत्तर के लिए आधा marks आपका काट लिया जाएगा, यानि दो गलत उत्तरों से आपका एक सही प्रश्न काट दिया जाएगा, अगर आप दो गलत उत्तर चुनते हैं तो बिटा आपका एक सही उत्तर काट दिया जाएगा, clear है बिटा यानि half क बेटा क्या है यहां क्या है वन वाई टू की नेगेटिव मार्किंग है इतनी बात आप याद रखेंगे clear है बेटा तो चलते हैं अपनी बेटा application पर अगर हम बात करें बेटा यह आपको सरकारी exam .com पर मिल जाएगा बेटा आप अच्छे से यहां पर form को देख सकते हैं सभी देट सभी तरया से यहां से आप देख सकते हैं और सभी तरया की जानकरी यहां पर पूरी की पूरी पिड़ा यहां पर दी गई है जितनी भी जानकारी आपके लिए यूसफुल थी, सभी के सभी मैंने इस वीडियो के दर्मियान आपको दे दी है चलिए तो खुश रहें और तैयारी करें जोरों-शोरों के साथ, और कटारा कॉम्टिशन एकेडमी आपके साथ है, आपके सेलेक्शन तक आपके साथ चलेगी बेटा क्लियर है, चलिए तो बेटा मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए ख्याल लगके, खुश रहें, पढ़ते रहें, जै हिन, जै भारत